Hello friends, Welcome back to my channel Friends, आज हम बात करेंगे Pimples से permanently यानि के हमेशा के लिए कैसे छुट कर आपाया जाए Friends, Pimples का तो सबसे main कारण है वो है शरीर में hormones का बदला होना इसके कारण skin में oil आने लगता है यानि के तचा में तेल आने लगता है जो male के साथ मिलकर तो आपको बिलकुल भी परिशान होने की जूरत नहीं है दोस्तो आज जो मैं नुस्का बताऊंगा बहुती देसी घरेलू नुस्का है जो 110% आपके pimples को permanently खतम कर देगा और आपकी skin को पहले की तरह जवान और सुन्दर बना देगा तो वीडियो को end तक ध्यान से देखेगा ताकि आप कोई भी tip मिस न कर पाएं तो दोस्तो इस नुस्के में जो सबसे पहले वस्तू यूज़ करेंगे जो चीज हम यूज़ करेंगे वो है दोस्तो Sandalwood Powder यानि के चंदन Powder Friends इसके नदर हम चंदन Powder का यूज़ करेंगे चंदन Powder हमारी skin के लिए बहुत ज़ादा फायदे मन दोता है या हमारी skin को clear रखता है हमारे skin से oil खतम करता है जिसकी वह से pimples आते हैं जो black heads होते हैं, white heads होते हैं उनको खतम करता है साथी साथ हमारे pimples को खतम करके skin को clear और सुन्दर बनाता है और ये चंदन Powder दोस्तो आपको किसी भी medical store और cosmetic store पर easily आपको 10 से 20 उर्पे में आसानी से मिल जाता है तो इसके अंदर हम लेंगे दोस्तो एक चंदन Powder का ये देखिए दोस्तो एक चंदन Powder हमने इसके अंदर ले लिया है अब जो दूसरी चीज हम इसके अंदर add करेंगे दोस्तो वो है गुलाब जल, दोस्तो गुलाब जल हमारी skin को clear करने में बहुत जादा helpful होता है या मेरी skin की pores के अंदर जाकर के जो bad bacteria होता है, गंदा bacteria होता है उसको निकालता है, dirt pollution को निकालता है, मिट्टी मैल को निकालता है और dead skin को निकालकर हमारी skin को clear और सुन्दर बनाएं बहुत जादा help करता है और दोस्तो इसके अंदर हम लेंगे दो चमच गुलाब जल का यह देखिए, इस तरीके से दो चमच गुलाब जल हम इसके अंदर add कर लेते हैं यह एक चमच और यह दो चमच दोस्तो गुलाब जल हमारी skin को सुन्दर बनाएं बहुत जादा help करता है दोस्तो आपने देखा होगा parlors के अंदर बहुत सारे beauty parlors के अंदर भी गुलाब जल का बहुत जादा use होता है और गुरेलो नुस्कों में यानि नुस्कों में पुराने जमाने से ही गुलाब जल यूज किया जा रहा है तो अब तीसरी जो चीज जो हम इस नुस्के में add करेंगे दोस्तो वो है aloe vera gel दोस्तो aloe vera gel सब भी जानते हैं हमारी skin के लिए कितना ज़ादा work मद्ध होता है कि हमारी स्किन को कलीन रखता है हमारी स्किन को हमेशा जवान रखता है और हमारी स्किन को सुंदर बनाता है पिम्पल्ण सी को खत्म करता है कील मुआ involve और स्किन को यग बनाकर रखने में बहुत जादा helpful होता है साथ किन can do की प्रॉब्लम डर्प्सपोट रह liberals और में बढ़ की प्रॉब्लm्ट की प्रॉब्लम दो हम बताई रही है और बहुत सारी प्रॉब्लम जु Libra की की प्रॉब्लम भी साल हो जाएगी तो इसके अंदर लेंगे दोस्तों एक चमप बनकर 10ade कर लेते हैं इसे मिक्स कर लेंगे देखें दोस्तों Video इस तरीकह सामने से मिक्स कर लेंगे मिक्स करने के बाद यह बहुत harvest in मिक्स करने के बाद यह आपको दिखाई देगा ये देखिए दोस्तो ये लगबग हमारा बनकर त्यार हो चुका है हमारे फेस के लाएक ये बन चुका है अब मैं आपको बता तो इसको इसको इसका इस्तमाल अपने चेहरे पर किस तरीके से करना है तो दोस्तो आपको क्या करना होगा सबसे पहले तो आपको अपने फ लेना है उसके बाद अपने हाथों को धो करके अच्छी से आपको यूज़ करना है यह नुसका तो आपको करना है क्या होगा अपने साफ सुत्र हाथों से इसमें 2-3 उंगलिए से लेना है आपको या फिर आप अपने पूरे फेस पर इसको अच्छे से लगा लेना है यह देखे इस तरीके से जब पूरे फेस पर जहाँ आपको पिंपल्स नहीं है वहाँ पर भी आप इसे अपलाई कर सकते हैं क्योंकि यह आपके स्किन के लिए बहुत ज़्यादा फायदेमंद है और इसके कोई भी भी स्किन के करें हावा में बैट कर धूप में बैट कर या पंक्ये की हावा से यह नैचुरली जब तक सूखे इसको सूखने देना है उसके बाद में आपको गुंगुने पानी से ही अपने चैरे को धो लेना है दस मिन्ट से पंदरा मिन्ट इसको जब तक इस सूखना जाए इसको रहने दिना है उसके बाद गुनगुने पानी से अपने फेस को धोलिना है दोस्तो ये नुसका आपको साथ से दस दिन लगातार अपने चैरे पर यूज़ करना है वैसे तो आपको 2-3 बार यूज़ करने के बाद ही अपने चैरे पर जो आपके स्किन प्रॉब्लम से उनसे आपको फरक दिखने लगेगा तो इस तरीके से नुसका 7-10 दिन आपको अपलाई करना है 10-15 मिन रखना है और चैरे को दून्गूने पानी से धोलेना है तो दोस्तो हो सके तो चैरे पर साबून का यूज़ ना करे कोई भी हरबल फेस वाश अपने फेस पर यूज़ करे और दोस्तो अगर आप चैनल पर नहीं है चैनल को सब्सक्राइब करके उसके बगल में एक बैल आइकन है उसको जुरूर प्रेस कीजिएगा ताकि आपको हमारी हर नई वीडियो का नोटिफिकेशन मिल सके थैंक्यू फ्रेंड्स